दोस्तों, आप अगर Galaxy S twenty one F E use कर रहे हैं तो आपको one U I six point one का अपडेट इसमें मिल जाता है। तो Galaxy S twenty one F E में one U I six point one में आपको कोई भी ए आई फीचर देखने को नहीं मिलता है। बट मैं इस वीडियो में आपको कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में बात करूंगा जिसको आप अगर डेली लाइफ में यूज़ करेंगे अपना Galaxy S twenty one F E में तो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा और आप अपना S twenty one F E को लेके अपना प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं। तो मेरा नाम है इमरान, आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट फीचर आपको Galaxy S twenty one F E में one U I six point one में देखने को मिलता है वो है डुअल मैसेंजर का सपोर्ट। तो आप अगर ओप्पो, वीवो या फिर शाओमी का फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट डुअल मैसेंजर देखने को मिल जाता है। तो आप भी Galaxy S twenty one F E में one U I six point one में आप डुअल मैसेंजर क्रिएट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा और सेटिंग में जाने के बाद आपको एडवांस फीचर्स के अंदर जाना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पे डुअल मैसेंजर करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इसमें आप अगर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे आपके फ़ोन में जितना सारा मैसेजिंग एप्लीकेशन है वो सारा एप्लीकेशन को आप क्लोन कर सकते हैं। जैसे कि मेरे फ़ोन में यहाँ पे व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम और मैसेंजर है। तो आप अगर चाहते हैं कि डुअल मैसेंजर आप यूज़ करें अपना फ़ोन में तो आप यहाँ से आसानी से डुअल मैसेंजर क्रिएट कर सकते हैं। मतलब कि आप एक ही फ़ोन में दो व्हाट्सएप, दो मैसेंजर, दो टेलीग्राम आप चला सकते हैं। और आप अगर चाहते हैं कि डुअल मैसेंजर ऐप में आप सेपरेट कॉन्टैक्ट लिस्ट रखना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो आपको बस सिंपली यहाँ पे टैप कर देना है और इसको इनेबल कर देना है। और इनेबल कर देने के बाद अपना जो मेन व्हाट्सएप है और क्लोन व्हाट्सएप है, दोनों व्हाट्सएप का कॉन्टैक्ट लिस्ट अलग-अलग रख सकते हैं। आपको one U I six point one में पॉपअप व्यू को एक साथ ओपन करने के लिए सारा जो पॉपअप व्यू में आपका जो जितना सारा एप्लीकेशन है उसको एक साथ ओपन करने के लिए आपको एक बटन देखने को मिलता है। तो मैं यहाँ पे पॉपअप व्यू में तीन एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। तो अब जैसे कि देख रहे हैं कि तीन एप्लीकेशन को मैंने पॉपअप व्यू में ओपन कर लिया है। तो इसको मैं अगर मिनिमाइज कर दूँ तो ये जो पॉपअप व्यू में ओपन हुआ एप्लीकेशन से वो यहाँ पे आपको ऊपर में देखने को मिल जाता है। तो आपको अगर तीनों एप्लीकेशन को एक साथ पॉपअप व्यू में ओपन करना है तो आपको यहाँ पे एक न्यू बटन देखने को मिलता है। इस बटन के ऊपर आप अगर टैप कर देंगे तो ये तीनों पॉपअप व्यू में फिर से ओपन हो जाएगा। पहले अपडेट में क्या होता था कि आपको पॉपअप व्यू में यहाँ पे जाके आपको एक एक करके तीनों एप्लीकेशन को ओपन करना होता था। जैसे कि मैं यहाँ पे टैप करता हूँ और टैप करने के बाद ये ओपन होता था। तो इस अपडेट में आपको यहाँ पे एक बटन देखने को मिलता है। तो इस बटन के ऊपर आप अगर एक बार ही टैप कर देंगे तो आपका जो तीनों पॉपअप व्यू में एप्लीकेशन है वो एक साथ ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे एक और फीचर मुझे यहाँ पे देखने को मिला है कि आप अगर पॉपअप व्यू को लेफ्ट या फिर राइट में कर देंगे तो आपका जो पॉपअप व्यू में एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन आप साइड में कर सकते हैं। जैसे कि आपको सेटिंग को साइड में रख के लिंक्डइन एप्लीकेशन के ऊपर काम करना है तो आप यहाँ पे इस एप्लीकेशन को बड़ा या छोटा करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बाद इसको भी आपको अगर साइड में करना है तो इसको आप साइड कर सकते हैं।
और यहाँ से टैप करते ही आपका जो तीनों पॉपअप व्यू में ओपन हुआ एप्लीकेशन है वो सब यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आप अगर मिनिमाइज कर देते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और आप यहाँ पे इसके ऊपर टैप कर देंगे तो आपको तीनों एप्लीकेशन एक साथ ओपन होता हुआ देखने को मिल जाएगा। आपको कैमरा के अंदर डॉक्यूमेंट स्कैन या फिर टेक्स्ट को आप अगर स्कैन करेंगे उसमें आपको न्यू फीचर देखने को मिलता है। तो आप अगर कैमरा को ओपन करके कोई भी टेक्स्ट को ऐसे स्कैन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्कैन हो गया और उसके बाद आपको यहाँ पे न्यू फीचर्स देखने को मिलता है। आपको यहाँ पे बस वो सेव हो जाता था और रिसाइज कर पाते थे आप। आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। आप one U I six point one में आपको स्कैन करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। स्कैन मतलब आप इसको रिसाइज कर सकते हैं। तो आप अगर इसको रिसाइज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रिसाइज कर सकते हैं और उसके बाद सेव कर सकते हैं। और आपको अगर इस पेज से टेक्स्ट को कॉपी करना है तो आप डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हैं और उसके बाद उसको कॉपी भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे ऐड टू नोट ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप अगर इस टेक्स्ट को स्कैन करेंगे, टेक्स्ट अगर स्कैन हो गया तो उसके बाद इसको आप ऐड टू नोट करेंगे तो डायरेक्टली आपका जो नोटपैड है वो ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप डायरेक्टली उस टेक्स्ट को कॉपी करके यहाँ पे नोट्स में सेव कर सकते हैं। Samsung नोट्स जो एप्लीकेशन आता है उसमें आप डायरेक्टली सेव कर सकते हैं। और उसके बाद आप अगर चाहते हैं कि ये सारा टेक्स्ट को कॉपी करके मैं क्लिपबोर्ड में रखना चाहता हूँ तो आप क्लिपबोर्ड में भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कॉपी टू क्लिपबोर्ड आ गया। तो इस टेक्स्ट को आप कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप अगर गूगल में जाके सर्च करेंगे और यहाँ आप यहाँ पे क्लिपबोर्ड के ऊपर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे ये टेक्स्ट देखने को मिल जाएगा जो सारा टेक्स्ट आपने उस पेपर से कॉपी किया था। तो ये न्यू फीचर आपको कैमरा के अंदर गैलेक्सी S21 FE में one U I six point one update में देखने को मिलता है। तो आप अगर इस फीचर को यूज़ करेंगे तो आपका जो प्रोडक्टिविटी है, प्रोडक्टिविटी और इम्प्रूव होगा और अपना गैलेक्सी S21 FE को और एफिशिएंट तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। आपको गैलेक्सी S21 FE में अलार्म को कस्टमाइज़ करने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन मिलता है। तो आप अगर किसी भी अलार्म को एडिट करेंगे, जैसे कि मैं इस अलार्म को एडिट करता हूँ, तो आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको अलार्म बैकग्राउंड करके एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इसके ऊपर आप अगर टैप करेंगे और टैप करने के बाद बैकग्राउंड के ऊपर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे अलार्म बैकग्राउंड चूज करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप अगर यहाँ पे वीडियो चूज करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसमें इनबिल्ट एक वीडियो है। तो ये जो वीडियो है ऊपर से नीचे तक ये ब्लू कलर में आता है, तो इसको भी आप चूज कर सकते हैं। और आप अगर चाहते हैं कि आपका गैलरी से कोई भी इमेज या फिर वीडियो लेके आप अलार्म बैकग्राउंड सेट करें तो आप वो भी कर सकते हैं। तो मैं इस वीडियो को मैं यहाँ पे चूज़ कर देता हूँ और चूज़ कर देने के बाद अपना जो अलार्म है, अलार्म जब बजेगा तो ये वीडियो वहाँ पे आपका शो होगा। और आप इसको यहाँ से ट्रिम भी कर सकते हैं। आप अगर लास्ट पार्ट को छोड़ना चाहते हैं तो आप इसको छोड़ सकते हैं और उसके बाद अपना जो अलार्म है उसका बैकग्राउंड में ये वीडियो आपका चलेगा। और उसके बाद आपका जो अलार्म का टाइम का फॉन्ट है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ये मेरा दिया हुआ है। और उसके बाद आप ये चूज़ कर सकते हैं, इसको छोटा बड़ा नहीं कर सकते। और उसके बाद ये फॉन्ट आप दे सकते हैं आपका अलार्म का टाइम को कस्टमाइज़ करने के लिए।
आप one U I six point one में कोई भी इमेज को अगर गैलरी से एडिट करेंगे तो आपको इस एडिट बटन के ऊपर टैप करना है और उसके बाद आपको एक ब्रांड न्यू फीचर देखने को मिलता है one U I six point one में। तो आपको स्पॉट कलर करके एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इसके ऊपर आप अगर टैप करेंगे तो आप स्पॉट कलर कर सकते हैं कोई भी इमेज में। तो मैं यहाँ पे इस इमेज में मेरा फेस के ऊपर टैप करता हूँ तो मेरा जो फेस है और जो स्किन जहाँ पे है वहाँ पे ये कलर हो जाएगा और दूसरा जो पार्ट है इमेज का वो ब्लैक एंड व्हाइट रहेगा। तो इस तरह से आप गैलरी से कोई भी इमेज लेके उसको स्पॉट कलर करके एडिट करके आप बहुत ही अच्छा एक डायनामिक एडिट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे स्पॉट कलर का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप अगर इस स्पॉट कलर को इस्तेमाल करके एडिट करेंगे अपना गैलेक्सी S21 FE में तो आपको एक बहुत ही बढ़िया फीचर देखने को मिलता है अपना डीपी को एडिट करने के लिए। गैलेक्सी S21 FE में one U I six point one update के बाद आप अगर किसी भी वीडियो को ओपन करके उसके ऊपर लॉन्ग टैप करेंगे तो आपको कोई भी स्लो मोशन का फीचर इसमें नहीं मिलता है। तो आपको यहाँ पे एक दूसरा स्लो मोशन करने का फीचर देखने को मिलता है। तो आप अगर यहाँ पे टैप करेंगे एडिट के ऊपर तो आप अगर यहाँ पे इस वीडियो का किसी भी पार्ट को स्लो मोशन में करना चाहते हैं या फिर फास्ट मोशन में करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे one by four, one by two, one x two या फिर फास्ट या फिर स्लो कर सकते हैं। तो यहाँ पे वन बाई फोर मैं करूँगा। तो मैं यहाँ पे इस वीडियो का जो ये पार्ट है ये पार्ट को मैं स्लो मोशन में करूँगा। तो यहाँ पे स्लो मोशन में कर देते हैं और इसको आप स्प्लिट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप टैप करके दोनों पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं और डिवाइड करने के बाद जैसे कि मैं ये जो फास्ट पार्ट है इसको मैं वन बाई फोर एक्स करूँगा और उसके बाद ये पार्ट को मैं फास्ट करूँगा तो टू एक्स कर देते हैं। और टू एक्स कर देने के बाद आप अगर इस वीडियो को प्ले करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये पार्ट जो है इसमें स्लो मोशन आ गया और उसके बाद आपका अगर ये पार्ट में आएगा आपका वीडियो तो आप उसको फास्ट मोशन में देख सकते हैं। और उसके बाद आप इसको सेव कर सकते हैं, आप डायरेक्टली सेव कर सकते हैं या फिर सेव एज ए कॉपी कर सकते हैं। तो मैं सेव एज ए कॉपी कर देता हूँ और उसके बाद आपका जो वीडियो है वो एक कॉपी होके सेव हो जाएगा। तो ये मेरा एडिट किया हुआ वीडियो है और उसके बाद ये जो वीडियो है ये ओरिजिनल वीडियो है। आपको one U I six point one में गैलरी एप्लीकेशन के अंदर इमेज एडिट करने के लिए ड्रैग एंड ड्रॉप और कॉपी पेस्ट का फीचर देखने को मिलता है। तो आप अगर किसी भी इमेज को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद इस पर लॉन्ग टैप करेंगे तो आपको एक एनिमेशन शो होगा और उसके बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, copy, share, save as sticker. और यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर टैप करेंगे तो आपको सेव एज इमेज का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हम लोग कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद दूसरा कोई इमेज के अंदर जाएंगे, जैसे कि ये इमेज के अंदर जाएंगे और ये इमेज में जाने के बाद यहाँ पे लॉन्ग टैप करेंगे और यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस पेस्ट के ऊपर टैप करेंगे और टैप करने के बाद आप देख सकते हैं कि ये जो कटआउट हमने निकाला था वहाँ से ये कटआउट यहाँ पे आ गया।
तो इस कटआउट को, इस बटरफ्लाई को इस फ्लावर के ऊपर हम लोग प्लेस कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं प्लेस करूँगा और प्लेस करने के बाद सेव एज ए कॉपी इसको सेव कर दूँगा। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही आसान तरीके से आप ऐसे किसी भी इमेज से कटआउट लेके दूसरा इमेज में पेस्ट कर सकते हैं। सिमिलरली आप ड्रैग एंड ड्रॉप का फीचर को इस्तेमाल करके किसी भी इमेज से कटआउट लेके उसको दूसरा इमेज में प्लेस कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इस इमेज से कटआउट निकाला और कटआउट निकालने के बाद मुझे यहाँ पे दूसरा इमेज चूज़ करना है। जैसे कि ये इमेज चूज़ करूँगा और यहाँ पे छोड़ दूंगा। तो आप देख सकते हैं कि ड्रैग एंड ड्रॉप होके ये जो गाड़ी हमारा फाउंटेन में गिर रहा था ये अब सबवे पे गिर रहा है। तो इस तरह से आप क्रिएटिव एडिट कर सकते हैं, इसको फ्लिप भी कर सकते हैं। और उसके बाद आप अगर इसको सेव एज ए कॉपी करके सेव कर देंगे तो ये इमेज आपका दूसरा सेपरेट इमेज होके सेव हो जाएगा। और उसके बाद आपको कटआउट निकाल के उसको सेव एज इमेज या फिर सेव एज ए स्टिकर आप कर सकते हैं यहाँ से। तो मैं इस इमेज से इस ऑब्जेक्ट को मैं सिलेक्ट करूँगा, तब देख सकते हैं कि ये सिलेक्ट हो गया। तो इसको आप अगर सेव एज ए स्टिकर करेंगे तो आपका जो कीबोर्ड के अंदर स्टिकर होता है samsung कीबोर्ड में, उसमें ये सेव हो जाएगा। तो मैं इसको सेव कर देता हूँ। तो सेव एज ए स्टिकर करने के बाद आपको ये जो इमेज है ये स्टिकर आपको गैलरी में देखने को नहीं मिलेगा। तो आप अगर इसको सेव एज ए इमेज करेंगे तो ये इमेज बन के सेव हो जाएगा आपका गैलरी में। तो आपका जो इमेज है वो क्लिप्ड इमेज करके एक फोल्डर होगा, उसमें आपका जो ये इमेज है आप कटआउट लेके सेव किए थे वो वहाँ पे सेव होता है। तो आपको अगर वो क्लिप किया हुआ स्टिकर को किसी को सेंड करना है तो आप व्हाट्सएप के अंदर या फिर मेल के अंदर जाके यहाँ पे इमोजी के ऊपर टैप करेंगे और आपको गैलरी का ऑप्शन मिलेगा। तो गैलरी के अंदर जाके ये जो स्टिकर आपको देखने को मिलता है तो ये स्टिकर को आप इजीली कहीं पे सेंड कर सकते हैं। गैलेक्सी S21 FE में One UI 6.1 update के बाद एक और फीचर आपको दिया गया है। आपके पास अगर कोई गैलेक्सी टैबलेट है और आपके पास S21 FE भी है तो आप अपना जो S21 FE का जो कैमरा है, कैमरा को as a web cam use कर सकते हैं। तो ये जो फीचर है इसको दिखाने के लिए मेरे पास कोई गैलेक्सी टैबलेट नहीं है, तो आपको कहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा ये आप देख लीजिए। तो आपको सेटिंग के अंदर जाना है और उसके बाद कनेक्टेड डिवाइस के अंदर जाना है और आपको यहाँ पे कैमरा शेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इसको आप अगर टैप करेंगे या फिर एनेबल कर देंगे तो इसके अंदर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आपको गैलेक्सी S21 FE को आपका जो टैबलेट है, टैबलेट का वेबकैम की तरह यूज़ करने का ऑप्शन मिलता है। तो आप इस तरह से गैलेक्सी S21 FE को अपना टैबलेट का वेबकैम की तरह यूज़ कर सकते हैं। आपको गैलेक्सी S21 FE में One UI 6.1 update के बाद वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर बहुत सारा चेंजेस देखने को मिलता है। तो आप अगर वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर टैप करेंगे और यहाँ से वॉलपेपर को चूज़ करेंगे और चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पे वॉलपेपर सेट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है, या फिर आप चूज़ कर सकते हैं यहाँ से वॉलपेपर। तो यहाँ से आप वॉलपेपर के ऊपर टैप करने के बाद आप कोई भी इमेज को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि मैं ये इमेज को सिलेक्ट करता हूँ। तो उसके बाद आपको यहाँ पे इफेक्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इसके ऊपर टैप करने के बाद आप अगर लेफ्ट या फिर राइट को स्वाइप करेंगे तो आपको बहुत सारा इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पे ये कलर का इफेक्ट चूज़ करूँगा और उसके बाद यहाँ से बैक करूँगा और बैक करने के बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन देखने को मिलता है फ्रेमिंग का। तो यहाँ पे कोई भी फ्रेम आप चूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट फ्रेम आपको देखने को मिलता है।
तो मैं यहाँ पे ये फ्रेम को चूज़ करके ये फ़ोटो को थोड़ा सा बड़ा करके मैं चूज़ करूँगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो इमेज का जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट बैकग्राउंड से अलग हो गया और आप इसको यहाँ से फ्रेम के बाहर में भी ला सकते हैं। और उसके बाद आप इस फ्रेमिंग का बैकग्राउंड का जो कलर है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ये कलर मैं चूज़ करूँगा। और उसके बाद ये इमेज के पीछे जो बैकग्राउंड है उसको भी आप डिलीट कर सकते हैं। तो आपको इरेज बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलता है, तो इसके ऊपर आप अगर टैप कर देंगे तो ये इमेज का जो पीछे बैकग्राउंड था उसको भी आप डिलीट कर सकते हैं। तो आप यहाँ से कोई भी कलर को चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैं ये कलर को चूज़ करूँगा और चूज़ करने के बाद डन कर दूँगा तो आपका जो वॉलपेपर का जो स्टाइल है वो चेंज हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया तरीके से अपना जो होम स्क्रीन है उसको आप एडिट कर सकते हैं, वॉलपेपर को चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद आपको सिमिलरली लॉक स्क्रीन वॉलपेपर के अंदर भी बहुत सारा चेंजेस मिलता है। तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन वॉलपेपर के अंदर चलेंगे तो सबसे पहले ये जो टाइम का जो ऑप्शन है, टाइम का तो आप चेंज छोटा या बड़ा कर सकते हैं, ये पहले अपडेट में आ गया था। तो उसके बाद आपको यहाँ पे एक थ्री डॉट देखने को मिलता है टाइम का फॉन्ट को चेंज करने के लिए। यहाँ से आपको बहुत सारा फॉन्ट देखने को मिलता है। तो आप अगर कोई भी फॉन्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं गैलेक्सी स्टोर से तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो इसके ऊपर आप टैप करेंगे और टैप करने के बाद डाउनलोड फॉन्ट्स के ऊपर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारा फ्री तो देखने को नहीं मिलता है, तो आपको एक या दो फ्री देखने को मिलता है। टॉप फ्री के अंदर चलेंगे तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक डाउनलोड कर लिया था और यहाँ पे सैमसंग सेंस करके एक फॉन्ट है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं ये जो फॉन्ट है इसको डाउनलोड कर लिया हूँ। तो ये जो फॉन्ट है इसको मैंने डाउनलोड कर लिया है। तो ये फॉन्ट कुछ इस तरह दिखता है। तो आप यहाँ से फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद एक और न्यू ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, आपको यहाँ पे विजिट ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। तो आप अगर बैटरी का कोई भी विजिट ऐड करेंगे या फिर बैटरी को इस तरह से आप ऐड करेंगे तो मैं इसको मैं पसंद नहीं करता, तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ। और उसके बाद आप क्लॉक का विजिट ऐड कर सकते हैं। आपका जो अलार्म, अपकमिंग अलार्म है वो कितने बजे है आप देख सकते हैं। आप वेदर का यहाँ पे विजिट ऐड कर सकते हैं, वेदर का बहुत सारा आपको विजिट मिलता है, तो आप यहाँ से कोई भी विजिट को ऐड कर सकते हैं। प्रिसिपिटेशन का परसेंटेज आप चूज़ कर सकते हैं, मुझे ये अच्छा लगता है तो मैं इसको ऐड कर दूंगा। तो उसके बाद आप डन करेंगे तो आपको यहाँ पे जो विजिट है, विजिट आपको लॉक स्क्रीन में देखने को मिल जाएगा। तो मैं लॉक स्क्रीन में जाता हूँ और लॉक स्क्रीन में आप देख सकते हैं कि ये सारा विजिट आपका आ गया और डायरेक्टली आप लॉक स्क्रीन से उस विजिट के ऊपर टैप करके वो एप्लीकेशन के अंदर जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये डायरेक्टली इस एप्लीकेशन के अंदर लेके आ गया। तो आप इस तरह से लॉक स्क्रीन को और वॉलपेपर को इस तरह से one U I six point one में कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और उसके बाद लॉक स्क्रीन वॉलपेपर में भी आपको बहुत सारा न्यू ऑप्शन मिलता है। तो आप अगर लॉक स्क्रीन वॉलपेपर को चेंज करेंगे, जैसे कि वॉलपेपर के ऊपर टैप करके आप चेंज करेंगे, आप गैलरी से कोई भी इमेज को चूज़ करेंगे, जैसे कि मैं ये इमेज को चूज़ करता हूँ और चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिलता है। आपको यहाँ पे इफेक्ट का ऑप्शन मिलता है, इफेक्ट के ऊपर टैप करके आप इस इमेज को चेंज कर सकते हैं। आप इसमें बैकग्राउंड ब्लर ऐड कर सकते हैं, आप यहाँ पे ग्रे स्केल कर सकते हैं, आप यहाँ पे कलर दे सकते हैं।
तो यहाँ पे इंक का जो ऑप्शन है ये बहुत ही अच्छा है। तो आप यहाँ पे पेस्टल भी कर सकते हैं और उसके बाद ऑयल पेंट भी कर सकते हैं। और उसके बाद आपको लॉक स्क्रीन में भी फ्रेम का ऑप्शन मिलता है, तो आप यहाँ से कोई भी फ्रेम को चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये फ्रेम को मैं चूज़ करूँगा और इमेज को थोड़ा सा बड़ा कर दूँगा सब्जेक्ट को, और उसके बाद आप फ्रेम के अंदर जाएंगे और उसके बाद आप कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे कि ये कलर मैं चूज़ करूँगा तो ये कलर ही बेटर लग रहा है। तो आप यहाँ से फोरग्राउंड या फिर बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैं ये कलर चूज़ करूँगा तो आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड में ये कलर आ गया और ये कलर को मैं इस कलर में कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत ही हाई कॉन्ट्रास्ट वाला आपका जो लॉक स्क्रीन का जो वॉलपेपर है वो आ गया। तो इस तरह से आप कोई भी इमेज को लगा के अपना जो लॉक स्क्रीन या फिर आपका जो वॉलपेपर है वॉलपेपर को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। One U I six point one में गैलेक्सी S21 FE में लास्ट में आपको एक और फीचर मिलता है, आपको रिलुमिनो आउटलाइन करके एक ऑप्शन देखने को मिलता है। जिनका आंखों का विजन थोड़ा सा कमज़ोर हो गया है उनके लिए। तो आपको इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर जाके एक्सेसिबिलिटी के ऊपर टैप करके विजन एनहेंसमेंट इसके ऊपर टैप करना है और आपको यहाँ पे रिलुमिनो आउटलाइन करके एक ऑप्शन मिलता है। तो आप अगर इसको इनेबल करेंगे तो आपको टेक्स्ट के साइड में एक आउटलाइन देखने को मिलता है। तो इसको आप छोटा या फिर बड़ा कर सकते हैं, इसका कलर चेंज कर सकते हैं, व्हाइट कर सकते हैं, ग्रीन कर सकते हैं और एडेप्टिव भी कर सकते हैं। तो ये जो फीचर है मुझे लगता है कि one U I six point one में किसी भी अगर घटिया और यूजलेस फीचर है तो वो यही है। तो दोस्तों यही है one U I six point one में गैलेक्सी S21 FE में मिलने वाला टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर, जिसको आप अगर यूज़ करेंगे तो आपका प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा और आप अपना फ़ोन को एफिशिएंट तरीके से यूज़ कर पाएंगे। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए और आपके मन में अगर कोई सवाल सुझाव क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।